नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि स्टैलपोल 650 टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है स्टैलपोल 650 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और स्टैलपोल टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि स्टैलपोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए स्टैलपोल एक ब्रैंड नेम है Stalpol Tablet के अंदर सौर्ट कंपोजिशन पेरा सितामोल 650 Mg होता है Stalpol Tablet का उप्योग दर्द और बुखार को कम करने के लिए किया जाता है Stalpol Tablet का उप्योग बुखार होने पर शरीर की मासपेशियों में दर्द होने पर सिरदर्द होने पर दातों में दर्द होने पर कमर के दर्द, कान के दर्द और गले के दर्द आधी कंदीशन्स में Stalpol Tablet का उप्योग किया जाता है बहिलाओं में मासिक धर्म के दौरान भी दर्द से राहत पाने के लिए Stalpol Tablet का उप्योग किया जाता है इसके अलावा सर्दी जुकाम के लक्षणों से राहत पाने के लिए भी Stalpol Tablet का उप्योग किया जाता है Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Stalpol Tablet की वज़ह से कोई Side Effects नहीं होते है स्टैलपोल टैबलेट दर्द और बुखार की एक सुरक्षित दवा है और ज्यादातर व्यक्तियों में स्टैलपोल टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन ज्यादा डोज में स्टैलपोल टैबलेट को लेने की वज़़ से लिवर डैमेज हो सकता है। इसलिए आपको स्टैलपोल टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। एलर्जिक रियेक्शन किसी को भी और किसी भी दवा से हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे कि स्टैलपोल टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेल होता है। स्टैलपोल टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तौर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Stelpol 650 Mg Tablet को दिन में 3 से लेकर 4 बार लेने की सलाह देते हैं। कुछ व्यक्तियों को Dr. केवल दर्द या बुखार होने पर ही Stelpol Tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। स्टैलपोल टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको स्टैलपोल टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि स्टैलपोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को किड्नी या लिवर की कोई बीमारी है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किड्नी की बीमारी से पीडित यक्तियों में स्टैलपोल टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है। डॉक्तर की सला के बिना लगातार तीन दिन से अधिक स्टैलपोल टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना स्टैलपोल टैबलेट को लगातार तीन दिन से अधिक नहीं लेना चाहिए। स्टैलपोल टैबलेट के साथ शराप का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि स्टैलपोल टैबलेट के साथ शराप का सेवन करने की वज़़ से लिवर डैमेज होने का जोखिम अधिक हो जाता है। 12 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए स्टैलपोल 650 MG टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। स्टैलपोल टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुँचाती है। और स्टनपान करा रही महिलाओं के लिए भी स्टैलपोल टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को कम समय के लिए और कम डोज में स्टैलपोल टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका स्टैलपोल टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।